हेलो प्रेंट्स मैं वून हूं और आप देख रहे हैं दौ ओ आल वीडियो टीएवी तो सवागत आपका दौ इस दौ आल वीडियो टीएवी मैं अभी जा रहा हूं मैं भवुआ और अभी सुबह के हो रहे हैं चार बज रहे हैं तो मेरे घ्वाईया आने वाले थे तो उन्हीं को रिसीव करने के लिए मैं जा रहा हूं तो मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज की सुवस्व पठना के लिए जो बस लगती है, बनारस के लिए जो बस लगती है उसरब को, तो मैं आभी नहर पर पहुचने वाला हूँ और ठंडा बहुत ही काफी है जिसे बाइक चलाने बहुत प्राब्लम हो रही है भाई लोग और मैं आपको पीछे का रास्ता का सीन इसलिए निखाया क्योंकि पीछे लाइट नहीं जलती है तो आपको अच्छे saying दिखाए देगा और आइक के लाइट से आपको कोई मजा नहीं आएगा तो जिसके वज़ा से मैं आपको भाबुआ जाए यहां पर लाइट जल रहे हैं तो यहां का स्थीन दिखा रहा हूं तो अभी देख सकते हैं सुबहा का 4 बज रहा है और कोई लोग रोड पर दिखाई नहीं दे रहें, बहुत कम लोग रोड पे दिखाई दे रहें, क्योंकि इतने ठंडा में कोई भाई घर से बाहर नहीं निकलना चाहता है, गर्मी का अगर यही दिन होता, तो बहुत लोग एस्टेडियम जा रहे होते, दोडने के लिए, टहलने के लिए, बहुत लोग दिख जाते हैं, बाई गर्मी के दिन में, लेकिन धंडा के दिन में, मैं अभी तक इस्टेडियम के गेट के पास भी आ चुका हो, देख सकते हैं, कोई नहीं दिख रहे हैं रोड पे, एक दो लोग दिख रहे हैं सामने से, दो लोग आ रहे हैं, तो और यहां पे भीर लगा है, स्टीकेट के लिए क्योंकि यहां पे एक डॉक्टर सुबह सुबह का काउंटर खुलता है, तो वहीं स्टीकेट के लिए लोग बुर्जी कटाने के लिए लगते हैं, तो हम आ चुके हैं, देख सकते हैं, ज्यादा दूर नहीं है, हमें महिला कॉलेज पार कर रहे हैं, और एक ता चौक पे आ चुके हैं, तो यहां पे बस लगी हुई होगी, तो चलिए देखते हैं, कि कितनी बस लगी हुई है, क्या होता है, तो वीडियो पे बने रहिए, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, पटना के लिए सब बस लगी हुई है, और बहुत कम बस लगी हुई, ज तो यही था तो आज के लिए बस इतना ही और ज़ादा बस नहीं लगी हुई है तो पताने मुझह भी नहीं पता चल रहे क्या है तो बस नहीं आई VIDEO में तब तक के बाव बाई